इस बीच एक और बड़ी खबर आपको दे दें, विधानसभा उपचुनाव में जीत के बाद hemant soren की पत्नी kalpana soren आज झारखंड विधानसभा की सदस्य के रूप में शपथ लेंगी। झारखंड विधानसभा के अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो उन्हें पद और गोपनीयता की शपथ दिलाएंगे। इस मौके पर मुख्यमंत्री चंपई सोरेन समेत झामुमो, congress और राजद कोटे के मंत्रीगण भी यहां पर मौजूद रहेंगे। बड़ी खबर इस वक्त की आपको दे रहे हैं। तो Gandey विधानसभा सीट से चुनाव जीती हैं kalpana soren. विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो इन्हें आज पद और गोपनीयता की शपथ दिलाएंगे। तो विधानसभा उपचुनाव में जीत के बाद kalpana soren आपको बता दें कि आज झारखंड विधानसभा के सदस्य के रूप में शपथ लेंगी। बड़ी खबर इस वक्त की और ज्यादा जानकारी के साथ सहयोगी कामरान हमारे साथ जुड़े हुए हैं। कामरान, महत्वपूर्ण जानकारी अपने दर्शकों तक पहुंचा रहे हैं किस तरह से विधानसभा उपचुनाव जीतने के बाद आज kalpana soren झारखंड विधानसभा की सदस्य के रूप में यहां पर शपथ लेने जा रही हैं। शपथ को लेकर किस तरह की तैयारी है?
बिल्कुल, देखिए, साल 2024 की पहली सुबह यानी 1 जनवरी को ये बातें निकलकर सामने आई कि Gandey के जो विधायक हैं सरफराज अहमद, उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। इस बात को लेकर कई कयास लगाए जा रहे थे कि आखिर उसके इस्तीफे के पीछे की वजह क्या है, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरा ये चीज़ें स्पष्ट होती चली गई कि kalpana soren जो हैं वो Gandey से प्रतिनिधित्व करेंगी, यानी Gandey से पार्टी उन्हें टिकट देगी और उनसे उन्हें चुनाव लड़वाया जाएगा। चुनाव का जब नोटिफिकेशन आता है तो Gandey से kalpana soren अपना पत्र दाखिल करती हैं, पर्चा भरती हैं और उसके बाद वो चुनावी मैदान में पूरी तरीके से कूद जाती हैं। एक लंबी कैंपेनिंग चली kalpana soren की। kalpana soren इस दौरान ना सिर्फ Gandey बल्कि देश के अलग अलग हिस्सों में भी जाकर कैंपेनिंग करती हुई नजर आई थी। वो एक स्टार कैंपेनर के तौर पर अपने आप को मजबूत कर चुकी थी और उसके बाद जब Gandey का चुनाव हुआ तो Gandey की जनता ने उन्हें अपना प्रतिनिधि चुन लिया, यानी Gandey से विधायक kalpana soren चुनी जा चुकी हैं। अब झारखंड विधानसभा में वो सदस्य के तौर पर यानी Gandey विधायक के तौर पर आज उनके शपथ ग्रहण समारोह को आयोजित किया जा रहा है। झारखंड विधानसभा अध्यक्ष के कक्ष में ये शपथ ग्रहण होगा, जहां पर वो ओथ लेती नजर आएंगी Gandey विधायक के तौर पर। लेकिन सीधे तौर पर आज से उनकी भूमिका और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि पहले kalpana soren पार्टी में किसी पद पर भी नहीं थी, बावजूद उसके उन्हें जब hemant soren को जेल की चारदीवारी के पीछे भेज दिया गया तो एक तरीके से उनकी जो सहभागिता है वो सीधे तौर पर देखने को मिली राजनीति में। और अब सड़कों पर लगातार संघर्ष करने के बाद, 2-3 महीने के लंबा संघर्ष के बाद अब सदन में यानी झारखंड विधानसभा में भी kalpana soren की आवाज़ गूंजती नजर आएगी। इससे पहले वो झारखंड विधानसभा में सदस्य पद की आज जो है वो ओथ लेती नजर आएंगी। जी
बिल्कुल कामरान, और जानना ये भी चाहेंगे कि शपथ जब वो लेंगी उस दौरान कौन कौन से मंत्री उनके साथ वहां पर मौजूद रहेंगे। और दूसरी महत्वपूर्ण चीज देखिए, अब जिस तरह से विधानसभा में अब kalpana soren जो है उनकी एंट्री होने वाली है, उसके बाद से देखा जा रहा है कि प्रदेश में सियासत भी इसको लेकर के अब खूब देखने को मिल रही है।
बिल्कुल, देखिए शाम 5 बजे के आसपास का वक्त निर्धारित है जब ओथ सेरेमनी होगा। kalpana soren विधानसभा अध्यक्ष के कक्ष में जाकर शपथ लेंगी और इस कार्यक्रम में झारखंड के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन सहित जितने भी मंत्री हैं तमाम लोगों के आने की संभावना है। तमाम लोगों की मौजूदगी में kalpana soren शपथ लेती नजर आएंगी, क्योंकि एक तरीके से अगर gandey का उपचुनाव जो है वो महागठबंधन के बैनर तले लड़ा गया था, इंडिया गठबंधन के बैनर तले चला गया था, और अब जब kalpana soren की जीत हो चुकी है तो तमाम लोग शपथ ग्रहण समारोह में शामिल हो सकते हैं। लेकिन साफ तौर पर इस चीज़ को लेकर कई बार कयास लगते रहे हैं कि kalpana soren क्या कोई नई भूमिका में नजर आएगी, तो ये पूरी तरीके से झारखंड मुक्ति मोर्चा का आंतरिक मामला है। आखिर जब वो जनता ने उन्हें gandey का प्रतिनिधि चुन लिया है, gandey की विधायक उन्हें चुना जा चुका है, तो अब पार्टी में कौन सी कुर्सी वो संभालती नजर आएंगी, पार्टी में कौन सा दायित्व संभालती नजर आएंगी, वो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन फिलहाल झारखंड के gandey विधानसभा से kalpana soren विधायक चुनी जा चुकी हैं और आज 5 बजे के आसपास उनका शपथ ग्रहण समारोह भी होने जा रहा है। जी।
ठीक है कामरान, तमाम जानकारी साझा करने के लिए और जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बड़ी जानकारी अपने दर्शकों तक लगातार पहुंचा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र